Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for Competitive Examination. मैं पीयूष। अभी आपका RRB NTPC 23 जनवरी का एग्जामिनेशन चुका है शिफ्ट टू का। यहाँ पर हम फटाफट से देखेंगे टू द पॉइंट एनालिसिस, आपके क्या जीके क्वेश्चन आंसर देखेंगे, सॉल्यूशन देखेंगे, ज़्यादा हम इधर उधर की बातें करेंगे नहीं। एज ऑलवेज आपका जो एनालिसिस है हंड्रेड परसेंट रियल हम क्वेश्चंस देखने वाले हैं एंड उनके आंसर एंड एक्स्ट्रा डिटेल तो खैर देखेंगे ही। सीधा अब सेशन पे आते हैं, ठीक है ना, अपना टाइम वेस्ट करूंगा मैं ना ही आपका। चलिए शुरू करते हैं पहला वाला क्वेश्चन। अच्छा, जो पीडीएफ है ना वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, टेलीग्राम पे सर्च करना है PANACEA for Competitive Examination and join कर लेना। वहाँ पे आपको कल तक आज के दोनों सेशंस यानी कि आज की दोनों शिफ्ट जो हुई हैं वन प्लस टू उनकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी, ठीक है। चलो खैर पहला क्वेश्चन देखो, आपका बड़ा ही सुंदर सा क्वेश्चन पूछा गया कि first floating school of India, first floating school of India कहाँ पर है, या फिर उसका नाम आपसे ऐसा कुछ पूछा गया था। तो यहाँ पर अगर आपको थोड़ी सी भी बातें ध्यान में होती तो आप इसको तुक्का भी मार के आ सकते थे, क्योंकि इसका नाम जो है वो है लोकटक एलिमेंट्री स्कूल, ठीक है। क्या है? Loktak elementary, Loktak elementary school. तो इसे देख के कुछ ध्यान में आ रहा है, अ, इंडिया की जो सबसे पहली लेक है और जो आपका यहाँ पर नेशनल पार्क है वो भी किसके ऊपर है? लोकटक लेक के ऊपर है। तो ये कहाँ पर है आपका? लोकटक के ऊपर है और इम्फाल से ये थोड़ी सी दूर है। इम्फाल आप जानते हो ना, इम्फाल किसकी राजधानी है भाई? कमेंट करके बताओ इम्फाल जो है किस स्टेट की कैपिटल है। क्लियर है भाई, सबको बातें समझ में आ गई। अगले वाले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। देखो सेकंड वाला क्वेश्चन, लल्लू चप्पू सा क्वेश्चन पूछा गया ये कि ऑडोमीटर का काम क्या होता है, ऑडोमीटर क्या मेजर करता है, ऑडोमीटर क्या करता है भाई? डिस्टेंस मेजर करता है। क्या करता है? डिस्टेंस मेजर करता है। किसकी? डिस्टेंस ऑफ व्हीकल्स, ठीक है। जो व्हीकल्स वगैरह होते हैं ना उसमें देखते हैं ना कि हम कितनी डिस्टेंस फोर व्हीलर वाल जो है आपकी कवर कर चुकी है, इस तरीके से। अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं, या फिर आपका जो बाइक वगैरह होती है। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन को देखो, थर्ड क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि ह्यूमन बॉडी में कितनी बोन होती हैं। मतलब क्वेश्चन मतलब क्या पूछे जा रहे हैं, bones in human body. Human body को मैं एच बी लिख देता हूँ, कोई दिक्कत? देखो कितनी बोन्स हैं, टू जीरो सिक्स बोन है। किसको नहीं पता है फटाफट से कमेंट करके बताओ, ठीक है ना। चलो अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। फोर्थ वाला क्वेश्चन देखो, अब ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन पूछा और मतलब क्वेश्चन काफी बढ़िया क्वेश्चन है ये, ठीक है ना, देख के आनंद सा आ जाएगा। इन्होंने पूछा कि first dam of India, question था कि फर्स्ट डैम ऑफ इंडिया कौन सा है आफ्टर इंडिपेंडेंस, ठीक है, आफ्टर इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस। तो भाई आज़ादी मिलने के बाद में जो सबसे पहला डैम था वो कौन सा था, तो हमेशा ध्यान में रखना, इंडिया जब आज़ाद हुआ तो सबसे पहला जो मल्टीपर्पज रिवर प्रोजेक्ट बनाया गया वो था दामोदर रिवर प्रोजेक्ट, ठीक है। कौन सा था? दामोदर रिवर प्रोजेक्ट था। तो जो, जो आपका दामोदर डैम बना हुआ है ना दामोदर रिवर के ऊपर, बेसिकली उसका नाम पंचेत डैम है।
वो सभी जो आपके ये डैम्स बने हैं दामोदर रिवर के ऊपर, वो इंडिया के आज़ाद होने के बाद पहली बार बने थे 1948 में जो है ये आपका दामोदर रिवर कॉरपोरेशन के नाम से इसको बना लिया, फॉर्म कर लिया गया था। फिर सबसे पहला डैम दामोदर रिवर के ऊपर ही बना है। क्लियर हुई मेरी बात? अच्छा, यहाँ से रिलेटेड एक क्वेश्चन और आपका आ चुका है एग्जाम में कि इंडिया का सबसे पहला यानी कि ओल्डेस्ट डैम ऑफ इंडिया, सबसे पहला डैम इंडिया का कौन सा है? तो ये भाई एक राजा थे, इनका नाम था चोल राजा थे। देखो चोल राजा थे, इनका नाम क्या था? कारीकलन इनका नाम था और इन्होंने एक डैम बनवाया था जो कि अभी भी एकदम झकास कंडीशन में है। नाम है कल्लानाई डैम, ठीक है। क्या नाम है? कल्लानाई डैम है। ये आपका कहाँ पर है? तिरुचिपल्ली तमिलनाडु में है, ठीक है। तमिलनाडु तिरुचिपल्ली जगह का नाम ध्यान में रखना। वहां पर ये बनवाया गया चोल किंग करिकलन के द्वारा। इंडिया का सबसे पुराना डैम है जो कि अभी तक फंक्शन कर रहा है, ठीक है। क्या कर रहा है भाई? चल रहा है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, फिफ्थ वाला। ऑल राइट, फिफ्थ क्वेश्चन आपका पूछा गया। देखो ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। इसमें था कि इंडिया में, इंडिया में आ, कितनी मेगा सिटीज हो जाएंगी, इंडिया में कितनी मेगा सिटीज हो जाएंगी बाई 2030, ठीक है। जो कि यूएन ने ये रिपोर्ट निकाली थी। यूएन ने क्या बोला भाई, यूएन के अकॉर्डिंग इंडिया में 2030 तक कितनी मेगा सिटीज हो जाएंगी। तो भाई सेवन आपका एक ऑप्शन होगा, उसे बढ़िया झकास आपको टिक करके आना था। और एक करंट अफेयर में रहा है 2017 के, ठीक है। मुझे लग रहा है कि इन्होंने एनटीपीसी के जो प्रीवियस ईयर है ना उसका ही करंट अफेयर उठा लिया ये सीधा। चलो खैर, ये देखो सात आपकी मेगा सिटीज यहाँ पर इंडिया में 2030 तक बनने की यहाँ पर क्या की गई है, प्रेडिक्शन की गई है। अगर दुनिया में पूछ ले पूरी दुनिया में कितनी मेगा सिटीज होंगी तो 43 पूरी दुनिया में यहाँ पर बोला है कि 2030 तक यानी कि 2030 तक आपकी पूरे वर्ल्ड में 43 मेगा सिटीज हो जाएंगी। क्लियर है? चलिए अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन नंबर सिक्स देखो, इसमें आपसे क्या पूछा गया कि नर्मदा रिवर के ऊपर कौन सा प्रोजेक्ट है। नर्मदा रिवर के ऊपर कौन सा प्रोजेक्ट है, नर्मदा रिवर प्रोजेक्ट का नाम आपसे पूछा गया। तो भैया नर्मदा रिवर के ऊपर आपका भी एक ही डैम बना हुआ है, सरदार सरोवर डैम। अच्छा, अगर प्रोजेक्ट की बात हो रही है ना तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ क्योंकि इसके ऊपर ना कई सारे फिर जैसे नर्मदा बचाओ आंदोलन आया गया है, लाया गया है ना, यहाँ पर ना कई सारे प्रोजेक्ट हैं इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत। तो उसमें आपका पर्टिकुलर क्वेश्चन क्या था वो अगर मुझे एक बार आप लोग बता पाओ नीचे कमेंट करके तो बहुत ही बढ़िया हो जाएगा, आनंद सा आ जाएगा, है ना। चलिए खैर अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं, सेवंथ वाला क्वेश्चन देखेंगे, है ना। सेवंथ क्वेश्चन देखो फटाफट से, यहाँ पे क्या पूछा गया आपसे, लार्जेस्ट। अब देखो क्वेश्चन देखो, या तो ऐसा था largest part of human body या फिर लार्जेस्ट ऑर्गन। नहीं, क्वेश्चन आपको ना लार्जेस्ट पार्ट करके बताया है बच्चे ने, लेकिन जो इसका एक्चुअल क्वेश्चन होना चाहिए था वो ऑर्गन करके होना चाहिए था। तो आई थिंक उस बच्चे को या तो याद भूल गई या फिर रेलवे वाले से कर भी सकते हैं, पार्ट भी बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो पार्ट ऑफ ह्यूमन बॉडी ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था और आपके ऑप्शन में जो है स्किन गिवन था। क्या गिवन था? स्किन गिवन था। तो skin is of course the largest organ of human body, ठीक है। तो यही आपको टिक करके आना था। एक बार मुझे कमेंट करके ये जरूर बताना कि पार्ट गिवन था या फिर ऑर्गन गिवन था, ठीक है।
क्लियर है मेरी बात? चलिए, अच्छा अगर मैं करंट अफेयर की बात करूँ तो करंट अफेयर आपका यहाँ पर 2019 से था, ठीक है, और नाइन्थ ओके करंट अफेयर हो गया आपका 2019 से। और एक चीज़ यहाँ पर ध्यान में रखना, कांग्रेस के सेशन से भी कोई क्वेश्चन आया था, बच्चों को वो ध्यान नहीं था कौन सा क्वेश्चन आपका है कांग्रेस के सेशन से। सेशंस वगैरह बढ़िया से करके जाना। और इसके अलावा मैथ का एक क्वेश्चन दिखाता हूँ आपको जो कि मुझे बताया है। देखो एक बार जरा सा नीचे आते हैं ना, देखो इसमें आपका क्या पूछा गया, क्वेश्चन थोड़ा सा ठीक ठाक ही है कि तीस रुपए में जो है थर्टी रुपीज़ में फिफ्टी लेमन मिल जाते हैं, थर्टी रुपीज़ में फिफ्टी लेमन मिल जाते हैं, तो इसमें मुझे क्या हो गया, टेन परसेंट का लॉस हो जाता है, ठीक है। अब क्या पूछा, अगर मुझे टेन ट्वेंटी परसेंटेज का प्रॉफिट चाहिए, ठीक है, क्या चाहिए मुझे, ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट चाहिए, तो फिर मुझे कितने लेमन बेचने चाहिए इन थर्टी रुपीज़, ठीक है, थर्टी रुपीज़ में मुझे कितने लेमन बेचने चाहिए। अब बात को समझना, अगर मुझे नाइन्टी परसेंट का लॉस हो रहा है, यानी कि मैं नाइन्टी परसेंट, टेन परसेंट का मुझे लॉस हो रहा है, यानी कि नाइन्टी परसेंट में मैं, अब इस बात को समझना, एक लेमन की कीमत कितनी हो जाएगी, तीस बटे पचास रुपए, क्लियर है। यानी कि मैं एक लेमन पे, एक लेमन को मैं कितने रुपए का बेच रहा हूँ, थ्री बाई फाइव का, बोलो हाँ, क्लियर है ना। चलो नाइन्टी परसेंट की वैल्यू थ्री बाई फाइव, अब मुझे प्रॉफिट चाहिए है, यानी कि एक लेमन पे अगर मैं एक सौ बीस यानी कि बीस परसेंट का मैंने प्रॉफिट ले लिया, तो मुझे कितने का बेचना पड़ेगा भाई, थ्री बाई फाइव अपॉन में नाइन्टी जाएगा, ऊपर वन ट्वेंटी जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है भाई, जीरो से जीरो निपटाओ, थ्री से थ्री टाइम्स निपटाओ, थ्री से जाएगा four times, four by five. Clear है क्या? यानी कि मुझे अब जो लेमन है ना, कितने बेचने पड़ेंगे, एक लेमन मुझे चार बटे पाँच रुपए का बेचना पड़ेगा, ठीक है ना। अब देखो अगर मैं एक लेमन आपका, वेट अ सेकेंड, थोड़ा सा नीचे आते हैं, ध्यान से देखना, ये कंफ्यूज देने करने के लिए ही ऐसे क्वेश्चंस दिए जाते हैं। अब एक लेमन अगर आपका चार बटे पाँच रुपए का है तो तीस रुपए के आप कितने लेमन ले लोगे, बोलो भाई, five by four into thirty है ना, इतनी तो आप तीस रुपए में बेचोगे नंबर ऑफ लेमन्स, तो ये कितना हो जाएगा आपका, ये चला जाएगा फिफ्टीन बाई टू में, और फिर ये सेवन पॉइंट फाइव में, सेवेंटी फाइव फाइव जो कितना होता है, थ्री सेवेंटी फाइव होता है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका थर्टी सेवन पॉइंट फाइव। अच्छा मुझे लग रहा है यहाँ पर जो आपने नंबर बताए हैं ना डियर, यहाँ पर कुछ एक इधर उधर हुई है कोई चीज़, या फिर आपको टेन परसेंट प्रॉफिट पूछा गया होगा, कुछ इधर उधर किया है, या फिर ट्वेंटी परसेंट लॉस होगा, नहीं तो यहाँ पे ना पूरी डिजिट आनी चाहिए थी, क्योंकि आप आधा लेमन काट के थोड़ी बेचोगे थर्टी सेवन पॉइंट फाइव का मतलब, ठीक है। तो ये जो है एक बार मुझे नंबर चेक, जो भी हो आपका एक्चुअल नंबर वो बता देना, तो इस तरीके से आप उस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते थे, ठीक है। क्लियर हो पाया भाई सभी को? तो यहीं पर अब इस सेशन को एंड करेंगे। जीके के जितने भी क्वेश्चन हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं, और रीजनिंग में ना पैटर्न वही चल रहा है, ज़्यादा उसके ऊपर बात करने से फायदा नहीं है। जो आपका शिफ्ट वन में पैटर्न था वही आपका नॉर्मल सा पैटर्न आया है शिफ्ट टू में भी, ठीक है। ज़्यादा फ्लक्चुएशन हुआ नहीं है, तो सेशन को यहीं एंड करेंगे। Thank you so much, God bless you all, take care and bye bye.